स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। एनसीएल यानी नॉर्दर्न कोल फील्ड लिमिटेड, जो कि कोल इंडिया के अंतर्गत आने वाली एक मिनी रत्ना कंपनी है, यहाँ पे 1140 पोस्ट पे आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप आई हुई है, जिसके कि फॉर्म 5 अक्टूबर 2023 से ही भरे जा रहे हैं। बट कुछ व्यस्तता के कारण आप लोगों के लिए फॉर्म भरने का वीडियो हम नहीं ला सके, जो कि आज आपको अवेलेबल हो जा रहा है। आप अपने मोबाइल फ़ोन से आसानी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। आइए देखेंगे कैसे आप कर सकते हैं फॉर्म अप्लाई। उसके पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, साथ में वीडियो को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। और अपनी अच्छी तैयारी व सभी तरह की अपडेट के लिए आप tech study ITI Telegram channel join कर सकते हैं। साथ ही साथ tech study ITI का मोबाइल एप्लीकेशन आ चुका है, तो गूगल प्ले स्टोर के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सर्च करके वहाँ से इसे ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। आगे बढ़े उससे पहले जस्ट आप ये नोटिफिकेशन यहाँ पे देख सकते हैं। ये है नोटिफिकेशन जिसमें टोटल आईटीआई के electronic mechanic, electrician, fitter, welder, motor mechanic और ऑटो इलेक्ट्रीशियन के मिला के 1140 पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है। वन ईयर की अप्रेंटिसशिप होगी। आफ्टर वन ईयर आपको एक अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट मिलेगा एंड आपको फिर बाहर कर दिया जाएगा। इसका डिटेल वीडियो हमने बना दिया, उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। इस वैकेंसी में दो स्टेट की तरफ से वैकेंसी निकाली गई, मध्य प्रदेश और यूपी। तो वही कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं जो मध्य प्रदेश और यूपी से बिलोंग करते हों। मध्य प्रदेश से टोटल 621 पोस्ट है एंड यूपी से टोटल 519 पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है। फॉर्म भरने की कोई फीस नहीं है, आप लोग आसानी से N C V T, S C V T से I T I pass out हैं तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं, कोई इसमें और रिस्ट्रिक्शन नहीं है। एज लिमिट 18 साल से लेकर 26 साल तक रखी गई है एंड साथ में एस सी एस टी को 5 साल और ओ बी सी को 3 साल की इसमें छूट भी मिल जाती है। तो फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे अप्लाई here पे क्लिक करना है, ठीक है। अप्लाई here पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए, यहाँ एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा अप्लाई करने का, इस पर आपको अगेन क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से NCL apprentice अप्लाई करने का पेज ओपन हो जाएगा। इसका लिंक भी हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, आप डायरेक्ट भी इस पर आ सकते हैं। आपको इसमें जो जो चीज़ें दी गई वो पढ़ लेना। सबसे पहले आपको नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर वगैरह दर्ज करना है। पासवर्ड बनाना होगा आपको, जिसमें स्पेशल कैरेक्टर, अल्फ़ा न्यूमेरिक होगा आपका, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। आगे बढ़े पे आप जैसे क्लिक करेंगे अगला स्टेप आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब इस स्टेप में आप देखिए, सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम इंटर करना है। वही नाम आप इंटर करेंगे जैसा आपके टेंथ की मार्कशीट में है। अगर मिडिल नेम, सर नेम कुछ है तो आप इंटर करेंगे, अदरवाइज़ आप छोड़ देंगे। इसके बाद आपको अपना आधार नंबर देना है, यहाँ पे ईमेल आईडी देनी है, मोबाइल नंबर इंटर करना है, इस पर एक ओटीपी भी आएगा। अपनी आपको यहाँ पे अगेन कैटेगरी चूज़ करनी है, ठीक है। तो कैटेगरी यहाँ हम क्या चूज़ कर रहे हैं, अप्रेंटिस ट्रेनी। नेक्स्ट है आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आप जो ट्रेड आपका हो आप उसको यहाँ पे चूज़ करेंगे। मान लीजिए मैंने यहाँ पे फिटर चूज़ कर लिया। अब नेक्स्ट आपको पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड में ध्यान रखिए, जैसे फिटर ना इस तरह के भी आप बना सकते हैं, इसमें स्पेशल करेक्टर ले सकते हैं, न्यूमेरिक कुछ ले सकते हैं। ऐसा आपको एक पासवर्ड बनाना होगा। बना के इस बॉक्स पे क्लिक करके रजिस्टर पे आपको क्लिक करना होगा। तो फिल कर लेते हैं। जैसे आप यहाँ रजिस्टर पे क्लिक करेंगे एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आ जाएगा, उसको एंटर करके आपको यहाँ वेरीफाई कर लेना है।
अब रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद आपको क्या करना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी, जो ईमेल आईडी आपने फॉर्म भरते टाइम फिल की थी सेम वो ईमेल आईडी आप एंटर करेंगे। जो आपने पासवर्ड बनाया वो करने के बाद यहाँ पे जो एक्सप्रेशन दिया है इसको आपको सॉल्व करके इसका आंसर यहाँ लिख के गो पे क्लिक कर देना है। जैसे आप गो पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा जिसमें देखिए लिखा हुआ है लास्ट डेट क्या है, 15 अक्टूबर 2023। तो 15 अक्टूबर 2023 से पहले पहले आप सबको फॉर्म अप्लाई कर लेना है। इसमें 10 ही दिन का टाइम दिया गया था फॉर्म अप्लाई करने के लिए, क्योंकि सिर्फ दो स्टेट को मौका दिया गया था। अब यहाँ अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए ये सब पेज एक ओपन हो जाएगा जिसमें आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी दिख रहा है। इसे भी आप अपना स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। मैंने विज्ञापन देख लिया पे क्लिक करना है। इसके बाद आवेदन करें या अप्लाई पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे फिर से आपसे वो सारी चीज़ें पूछी जाएंगी जो रजिस्ट्रेशन के टाइम पे आपने फिल किया था। ठीक है, आपको अपना जो फर्स्ट नेम है वो फिर से यहाँ पे एंटर करना है। मिडिल नेम, लास्ट नेम कुछ है तो आप एंटर कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको पापा का नाम अपने यहाँ पे लिखना होगा। इसके बाद आपको मम्मी का नाम आपको लिखना होगा। ठीक है, फर्स्ट नेम सब में मैंडेटरी है, इसके आगे के अगर नहीं है नेम तो आप नहीं भी लिख सकते हैं, तो उन्हें ज़रूर लिखिएगा। कैटेगरी यहाँ पे हम ओबीसी चूज़ करेंगे क्योंकि हम आपको शो करना चाहते हैं आगे इसका सर्टिफिकेट मांगा जाएगा या नहीं। जेंडर हो गया आपका, रिलीजन हो गया, इसके नीचे दिव्यांगता अगर है तो यस, अदरवाइज़ आप नो रखेंगे। नेक्स्ट है आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज़ करनी है। तो डेट ऑफ बर्थ आप इजीली यहाँ पे कैलेंडर दिया हुआ है ऑलरेडी, इससे आप चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ऊपर आना है आपको यहाँ पे, फिर आप जहाँ आपका ये रुके वहाँ आपको पॉज करना होगा। ठीक है, इस तरह से आप यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है आसानी से चूज़ कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लेने के बाद आपका नेक्स्ट स्टेप है यहाँ पे आप बैचलर हैं या मैरिड हैं, वो चीज़ आपको यहाँ सेलेक्ट करनी। नेक्स्ट आपको अपना एड्रेस देना। एड्रेस में देखिए कम्युनिकेशन एड्रेस है और एक परमानेंट एड्रेस है। ठीक है, अगर परमानेंट एड्रेस और दोनों एड्रेस सेम है तो आप यहाँ क्लिक कर देंगे एक फिल करने के बाद, अदरवाइज़ आप क्या करेंगे दोनों एड्रेस अलग अलग यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी बैंक डिटेल भी देनी है और बैंक डिटेल में आपको वो बैंक डिटेल देनी है जिससे आपका आधार कार्ड लिंक हो, जिसमें आपको स्टाइपेंड मिलेगा अप्रेंटिसशिप के दौरान। तो यहाँ पे आपको बैंक नेम सेलेक्ट करना है। बैंक नेम आपका जो हो उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपका सेंट्रल बैंक, एसबीआई जो भी हो। ठीक है, उसकी ब्रांच का नाम यहाँ पे आपको लिखना है, एबीसी जो भी ब्रांच हो आप लिख देंगे। ठीक है, नेक्स्ट आपको यहाँ पे आईएफएससी नंबर देना है। अब सेंट्रल बैंक का जिससे होता होगा आप वो I R F S जो I F S C number है आपके पासबुक में रहता है वो आप यहाँ पे एंटर कर लेंगे। अकाउंट नंबर आपको एंटर करना है, अकाउंट नंबर के बाद खाता नंबर कंफर्म करना है एंड यहाँ पे क्लिक करके फिर आपको प्रोसीड कर देना है आगे की तरफ। सब कुछ फिल करने के बाद आपको क्या करना है, प्रोसीड पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके सामने इस तरह से पेज ओपन होगा जिसमें आपको अपनी शैक्षिक योग्यता जो है दर्ज करनी है। तो सबसे पहले यहाँ आपको मैट्रिकुलेशन ऑल सब्जेक्ट पे क्लिक रहने देना है। किस साल आपने पास किया वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। नेम ऑफ स्कूल या इंस्टीट्यूट, ठीक है, तो नेम ऑफ स्कूल आपका जो हो, जी आई सी हो, जो आपके कॉलेज का नाम हो उसको आप यहाँ पे लिख देंगे।
Board N C V T S C V T क्या है, तो ये स्पेशली ITI के लिए है, ठीक है। एन सी वी टी या एस सी वी टी यहाँ पे ITI के लिए रहता है, तो मैट्रिकुलेशन में एन सी वी टी या एस सी वी टी नहीं होता, तो यहाँ आपका जो बोर्ड होगा वो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। अगला है राज्य चुने, अब आप यहाँ पे अपना राज्य चुन लेंगे, उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट है डिस्ट्रिक्ट, अगर सोनभद्र है तो आप चूज करेंगे क्योंकि इनको यहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगा, अदर है तो आप अदर पे चूज कर देंगे। पाठ्यक्रम की अवधि क्या रही है, तो वन ईयर रही है, तो उसको आप चूज कर लेंगे। डेट ऑफ कंप्लीशन, आपका कोर्स कब कंप्लीट हुआ, तो उसको यहाँ पे आपको एंटर करना है, ठीक है, उसको एंटर कर लेना है आपको। 2016 यहाँ पे होने वाला है। एंड जिस मंथ में आपका रिजल्ट आया उसे आप यहाँ पे लिख देंगे। परसेंटेज आपका कितना रहा वो आपको यहाँ पे शो कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ITI फिटर ट्रेड, यहाँ पहले से आया हुआ है, किस साल आपने पास की वो आपको यहाँ पे लिखना है। नेक्स्ट है कहाँ से आपने पास किया, कॉलेज का नाम लिखना है। यहाँ पे आपका बोर्ड एनसीवीटी आएगा, ठीक है। अगला है राज्य चुने, कहाँ से आपने वो पढ़ाई की है, यूपी से, सोनभद्र या अदर डिस्ट्रिक्ट है वो लिखेंगे आप। कितना साल का ड्यूरेशन था, टू इयर्स का था। कब आप पास हुए, आपका रिजल्ट जब आया वो आपको यहाँ पे लिखना होगा, ठीक है। वो लिखने के बाद आपको परसेंटेज आपका कितना रहा वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। मेंशन करने के बाद इस वाले बॉक्स पे क्लिक करना है, प्रोसीड कर देना आगे के लिए। जैसे आप प्रोसीड कर, आपका पूरा फॉर्म आपके सामने खुल जाएगा, सारी चीज़ें चेक कर लेनी। अगर सब कुछ आपको सही लगता है तो कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ कंफर्म पे क्लिक करते हैं, देखिए क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ अपलोड करनी है। सबसे पहले आपको जेपीजी फॉर्मेट पचास के बी तक फ़ोटो, नेक्स्ट पचास के बी तक का आपको सिग्नेचर, इसके बाद टेंथ का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है पीडीएफ में एक एम बी तक का, आईटीआई का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ देखिए सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट दोनों एक साथ आप मर्ज करके अपलोड कीजिएगा एक एम बी तक का। कास्ट सर्टिफिकेट जो भी आपका है उसको आपको यहाँ पे अपलोड करना है। एंड अगर सी जी पी ए आपका है तो उसको परसेंटेज में अगर आपने कन्वर्ट किया, उसका कोई सर्टिफिकेट है तो आपको देना है, अदरवाइज़ आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं क्योंकि यहाँ पे वही है इफ़ अवेलेबल, अवेलेबल है तो दीजिए, अदरवाइज़ आप डायरेक्ट आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे सभी तरह के डॉक्यूमेंट हमने अपलोड कर लिए हैं। अब यहाँ पे आई हेयर बाई जो आपका डिक्लेरेशन है इसको आप क्लिक करेंगे एंड सबमिट कर देंगे। जैसे आप फॉर्म को सबमिट करेंगे, देखिए लिखिए आपका आवेदन प्राप्त हो गया, आपका आवेदन क्रमांक ये है, ठीक है। सेम चीज़ आपको इंग्लिश में मिलेगी। यहाँ पे क्लिक करके आप एप्लीकेशन एंड उसका प्रिंट जो है रख सकते हैं। इस तरह से एप्लीकेशन आपके सामने जो है ओपन हो जाएगा। इसको आप लोग प्रिंट करके इसका पीडीएफ सेव करके ज़रूर रख लीजिएगा। तो इस वीडियो में आपने देखा कैसे NCL Northern Coalfield Limited में आई हुई अप्रेंटिसशिप जो कि 1140 पोस्ट पे आप स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर सकते हैं। आई होप वीडियो से आपको मदद मिली होगी। एंड इस अप्रेंटिसशिप के फ़ायदे, इसके बारे में हमने डिटेल में जो वीडियो बनाया इसके अप्रेंटिसशिप का, उसको आप चैनल पे ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। करंट में कई सारी और परमानेंट जॉब और अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज आई हुई हैं, उनको भी आप चेकआउट करके जिसमें भी एलिजिबल होते हैं अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा। Tech study ITI Telegram channel पर ज़रूर जुड़ जाइएगा। साथ ही साथ tech study ITI का मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।